Hello friends, welcome to study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आज कवर करेंगे इंडियन रिजर्व बटालियन परीक्षा, जो कि jssc द्वारा 2017 में लिया गया था। उसमें झारखंड से जो प्रश्न पूछे गए थे उनको हम सॉल्व करेंगे। इसमें झारखंड से 50 क्वेश्चन पूछे गए थे, उन 50 क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल STUDY PRE QUESTIONS को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, 1874 में खेरवार आंदोलन निम्नलिखित में से किस आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी के नेतृत्व में प्रसिद्ध हुआ? आसान क्वेश्चन है, खेरवार आंदोलन किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ये हुआ था भागीरथ मांझी। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। भागीरथ मांझी को बाबा के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी बनता है कि बाबा उपनाम किनका है, तो ये है भागीरथ मांझी का। और एक पॉइंट है कि खेरवार आंदोलन है जो ये दो चरणों में हुआ था। दूसरा चरण जो हुआ था दुविधा गोसाई के नेतृत्व में हुआ था। और क्यों हुआ था? दुविधा गोसाई के नेतृत्व में हुआ था। 1881 का जो जनगणना हुआ था उसके विरोध में खेरवार आंदोलन का दूसरा चरण संपन्न हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण विकास को बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट झारखंड अपॉर्चुनिटीज को मई 2017 में अनुमोदित किया था। झारखंड में इस परियोजना को कौन सी अंतर्राष्ट्रीय एसोसिएशन ने मंजूरी दी थी? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था, इसका सही आंसर होगा option C World Bank. Next question देखते हैं, झारखंड में निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कैद में हिरणों के प्रजनन के लिए एक प्राकृतिक आवास प्रदान करता है? तो हिरण के प्रजनन कहाँ किया जाता है? तो ये किया जाता है बिरसा मृग विहार में। और ये कहाँ है? तो ये खूंटी जिला में है। सही आंसर होगा इसका बिरसा मृग विहार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित खनिजों में कौन सा झारखंड के बागरू पहाड़ी में महत्वपूर्ण रूप में पाया जाता है? तो ये कौन सा खनिज है जो कि बागरू पहाड़ में पाया जाता है? ये है बॉक्साइट। और बागरू पहाड़ी कहाँ है? तो बागरू पहाड़ी है आपका लोहरदगा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कर्क रेखा झारखंड के निम्नलिखित में से किन जिलों में गुजरती है? लगभग सभी एग्जाम में पूछा जाता है, आसान क्वेश्चन है, सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी रांची में। कर्क रेखा रांची से गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर भरपूर ग्रेफाइट भंडार है? तो भरपूर ग्रेफाइट भंडार कहाँ है? तो पलामू में। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा जंगली घास है जिसे कटोरे, पेन स्टैंड, कोस्टर और मैट में बुना जाता है? यह डाइड और कठिन और रंगीन बक्से, गुड़िया, टेबल, मैट और क्रिसमस पेड़ की सजावट में बुना जाता है। ये थोड़ा कठिन क्वेश्चन था, इसका सही आंसर होगा सबाई घास, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड राज्य उद्योग नीति 2001 के मुताबिक विकास केंद्रों, औद्योगिक क्षेत्रों इत्यादि में जमीन छप्पर का आवंटन ठेकेदारों को किया जाएगा ताकि वे कितने वर्षों के लिए वार्षिक लीज पर नवीकरण की सुविधा के लिए अपनी औद्योगिक इकाइयों की स्थापना कर सकेंगे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, 30 वर्ष के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे ऊंची सात समिट सातवीं महाद्वीप चोटी चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला बनी? इसका सही आंसर होगा ये झारखंड की है प्रेमलता अग्रवाल। इनसे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। इनको 2013 में पद्मश्री मिला है और इसके अलावा 2017 में तेंजिंग नोर्गे अवार्ड मिला है। दोनों पॉइंट महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। 2013 में पद्मश्री और 2017 में तेंजिंग नोर्गे अवार्ड से नवाजा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री कौन बने? झारखंड में अब तक जितने भी मुख्यमंत्री बने हैं उनको याद रखने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाया है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। तो दूसरे मुख्यमंत्री कौन थे? अर्जुन मुंडा। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उस भाषा की पहचान करें जो मुंडा के भाषा परिवार से संबंधित है। मुंडा भाषा परिवार से संबंधित है हो भाषा, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड की मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना के तहत राज्य सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा लाभ नहीं दिया जाता है? नवजात कन्या को सेविंग अकाउंट में पाँच साल तक छः हजार हर साल पोस्ट ऑफिस में जमा किए जाते हैं, यह पॉइंट सही है। कक्षा नौ में प्रवेश के बाद लड़की को पाँच हजार का एक बार में भुगतान मिलता है, ये पॉइंट गलत है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी। बाकी जो पॉइंट है ये सब सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। असुरा साइट्स झारखंड में पाए जाने वाले राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों स्थलों में कौन सा इलाके में स्थित नहीं है?
तो इसका सही आंसर होगा ईटागढ़ जो क्षेत्र है वो असुरा साइट्स के अंदर नहीं आता है। बाकी सर्दिकेल, खूंटी टोला, कुंजला, इसके अलावा और एक और एक स्थान है उसका नाम है हासा। ये चारों स्थान असुरा साइट्स के अंदर आते हैं। तो इसका सही आंसर होगा option D Itagarh. Next question देखते हैं। झारखंड का Neelachal iron and power limited पूर्ण स्वामित्व वाली किसकी सहायक कंपनी है? तो Neelachal iron and power limited Jai Balaji industries limited की सहायक कंपनी है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लोहरदगा जिले की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक यह जिला अस्तित्व में तब आया जब रांची के तीन जिलों में विभाजित किया गया था, जैसे रांची, लोहरदगा और गुमला। तो किस साल में लोहरदगा अस्तित्व में आया? तो लोहरदगा बना था रांची से अलग होकर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माइका युक्त मिट्टी झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर पाई जाती है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि कोडरमा, झुमरी तिलैया, ये दोनों जगह पर माइका युक्त मिट्टी पाई जाती है। इसके अलावा और एक दो जगह पर माइका युक्त मिट्टी पाई जाती है, वो कौन से है? तो मांडू है और बड़का गांव। मांडू, बड़का गांव, कोडरमा, झुमरी तिलैया, इन चारों जगहों में माइका युक्त मिट्टी बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मनमोहन सिंह सरकार के अधीन कार्यरत उस केंद्रीय कोयला मंत्री की पहचान करें जिन्हें अपने खिलाफ गिरफ्तारी वारंट के बाद इस्तीफा देना पड़ा। तो कौन केंद्रीय कोयला मंत्री थे? शिबू सोरेन। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सा शिल्प झारखंड की शिल्प कौशल की एक प्रमुख विशेषता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, एक, दो और तीन सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड की महिलाएं उनके बच्चों के कल्याण के लिए निम्न में से कौन सा उपवास या व्रत रखती है? तो झारखंड की जितनी भी माताएं हैं वो अपने बच्चे के कल्याण और समृद्धि के लिए जितिया पर्व में उपवास रखती है। तो सही आंसर होगा option A Jitiya. Next question देखते हैं। झारखंड सरकार ने केवल विधवाओं के लिए एक अनोखी हाउसिंग योजना की शुरुआत की है, योजना का नाम क्या है? तो उस योजना का नाम है भीमराव अंबेडकर आवास योजना। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। द सोल्जर्स गर्ल्स पुस्तक किसने लिखी?
ये झारखंड की लेखिका है स्वप्निल पांडे। इन्होंने द सोल्जर्स गर्ल्स नामक पुस्तक को लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंडस्ट्रीज, खान और भूविज्ञान विभाग के अनुसार झारखंड एकमात्र निर्माता किसका है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है। झारखंड प्राइम कोकिंग कोल का एकमात्र निर्माता है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय स्वतंत्रता का पहला युद्ध अठारह झारखंड में 30 जुलाई को एक स्थान पर हुआ, जब संथालों ने ब्रिटिश कंपनी के खिलाफ विद्रोह किया, जेल तोड़ दी और कैदियों को मुक्त कर दिया। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान संदर्भित किया जाता है? तो वह जगह था हजारीबाग का जेल, जिसको तोड़ दिया गया था और कैदियों को रिहा कर दिया गया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन सी द्रविड़ मूल की एक जनजाति है जो मुख्य रूप से झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में केंद्रित केंद्रित है? तो द्रविड़ मूल की कौन सी जनजाति है? उरांव। यहाँ लिख, लिखा हुआ गलत है, इसका सही आंसर होगा उरांव। उरांव से और एक प्रश्न पूछता है कि उरांव स्वयं को क्या कहते हैं? तो उरांव स्वयं को कुड़ुक कहते हैं। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन भी दरोगा एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस धातु का निर्माण करने के लिए अगस्त 2016 में हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने झारखंड के घाटशिला में भारत की पहली सुविधा शुरू की थी? तो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ने झारखंड के घाटशिला में कौन सी सुविधा शुरू की थी? तो निकेल उत्पादन के लिए। तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस वर्ष में आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया गया था? ये क्वेश्चन मैंने दो चार दिन पहले कराया था, पंचायत सचिव एग्जाम में भी ये प्रश्न पूछा गया था। इसका सही आंसर होगा 1915 ईस्वी में आदिवासी नामक पत्रिका का प्रकाशन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड में निम्नलिखित में से कौन सी आदिवासी महिला की पारंपरिक पोशाक है? तो आदिवासी महिला की पारंपरिक पोशाक है पांची और परहन। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड का घाट थर्मल पावर स्टेशन कहाँ स्थित है? आसान क्वेश्चन है, तेनुघाट बोकारो में है। सही आंसर होगा तेनुघाट थर्मल पावर बोकारो में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अप्रैल 2017 में झारखंड में निम्नलिखित में से कौन से जिलों में गंगा नदी पर एक बहु मॉडल टर्मिनल के लिए आधारशिला रखी गई थी, जो उत्तर प्रदेश के वाराणसी से पश्चिम बंगाल में हल्दिया तक राष्ट्रीय जलमार्ग एक के विकास का एक महत्वपूर्ण घटक है? ये टर्मिनल कहाँ शुरुआत किया गया था? ये किया गया था साहेबगंज में। इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिरसा मुंडा को गिरफ्तार करने के लिए ब्रिटिश बलों ने एक पहाड़ी पर असीमित गोलाबारी की, जिसका नाम मुंडा के नाम पर टॉप्ड बुरू के रूप में मृतकों का टीला रखा गया। उस पहाड़ी का असल नाम क्या था जहां 1900 में यह घटना हुई थी? उस पहाड़ी का नाम है डुमरी हिल या डुमरी पहाड़ी। इससे और एक प्रश्न jssc में पूछा गया है कि इनमें से कौन सा स्थान जलियांवाला बाग जैसा महत्व रखता है। अगर ऐसा प्रश्न पूछे तो सही आंसर होगा डुमरी हिल। यहाँ अंग्रेजों ने भारी मारकाट मचाई थी, इसलिए डुमरी हिल को जलियांवाला बाग जैसा महत्व माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड के छोटानागपुर क्षेत्र का एक अनोखा प्रसंग हाइब्रिड भाषा का उदय है, जिसका उपयोग उनके लिंगुआ फ्रैंका के रूप में किया जाता है। उस भाषा का नाम क्या है? तो इस भाषा का नाम है सादरी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी को झारखंड का राज्य पक्षी माना जाता है? आसान क्वेश्चन है, सही आंसर होगा ऑप्शन डी एशियन कोयल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1928 में जब साइमन कमीशन पटना आया, जनजातियों द्वारा स्वशासन के लिए अलग झारखंड राज्य की मांग किसके द्वारा भेजे गए डेलीगेशन द्वारा रखी गई थी? तो यह किसके द्वारा डेलीगेशन भेजा गया था? छोटा नागपुर उन्नति समाज। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी। छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना कब हुई थी? तो 1915 ईस्वी में। आदिवासी नामक पत्रिका इनके द्वारा कब प्रकाशित की गई? तो 1915 ईस्वी में। ये सारे प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड राज्य की सरकारी आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा हंटर गैदरर प्रकार के रूप में वर्गीकृत है? हंटर गैदरर यानी कि शिकारी संग्रहकर्ता के रूप में कौन सी जनजाति वर्गीकृत है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 1938 में बिहार से झारखंड को अलग करके नया राज्य बनाने के लिए आदिवासी महासभा बुलाई गई थी। इसकी स्थापना किनके द्वारा की गई थी? तो आदिवासी महासभा की स्थापना की गई थी जयपाल सिंह मुंडा के द्वारा। इनको मरांग गोमके के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। S P I A D A Jharkhand के छह कमांड जिलों में औद्योगिक विकास की दिशा में सक्रिय भूमिका निभाता है। इन जिलों को सामूहिक रूप से किस नाम से जाना जाता है? S P I D A, पहले इसका हम फुल फॉर्म जान लेते हैं S P I D A का। तो इसका फुल फॉर्म है Santhal Pargana industrial area development authority. तो अगर आप इसका फुल फॉर्म जानेंगे तो इसका सही आंसर भी जान जाएंगे। सही आंसर होगा संथाल परगना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। झारखंड मिनरल पॉलिसी के तहत खनन और खनिज क्षेत्र की गलत धारा कौन सी है? ऑप्शन ए, प्रक्रियाओं को सरल बनाएं और खनन पट्टों को त्वरित मंजूरी दीजिए, ये सही है। खनन गतिविधियों गतिविधियों में सार्वजनिक क्षेत्र की भागीदारी को प्रोत्साहित करें, ये गलत है। खनन गतिविधियों को आसान बनाने के लिए कुछ राहत प्रदान करें, ये भी सही है। विदेशी निवेश और तकनीकी सहयोग को प्रोत्साहित करें, ये भी सही है। तो इसका सही आंसर होगा कि कौन सी धारणा गलत है, तो ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आदिवासी त्योहारों में पूजित कौन सा वृक्ष झारखंड का राज्य वृक्ष माना जाता है? देखिए इसमें हमेशा कंफ्यूजन रहता है। सखुआ सही आंसर होगा। राजकीय वृक्ष झारखंड का सखुआ है। इसे ही साल के नाम से जानते हैं। साल और सखुआ में बहुत को कंफ्यूजन रहता है। साल के ही को ही सखुआ कहा जाता है और इसके फूलों को सरई फूल कहते हैं और इससे जो तेल निकलता है उसको कुजरी तेल कहते हैं। याद रखिएगा, इसके फूल को सरई फूल, इससे निकलने वाले तेल को कुजरी तेल कहा जाता है और साल को ही सखुआ कहा जाता है। तो बिल्कुल भी कंफ्यूज मत कीजिएगा। और वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है तो लाइक और कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बोकारो स्टील प्लांट सार्वजनिक क्षेत्र में चौथे एकीकृत प्लांट की स्थापना किसके सहयोग से हुई थी? तो बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना की गई थी सोवियत संघ रूस के द्वारा उन्नीस ईस्वी में और इसमें उत्पादन हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, सोवियत संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पंडित रघुनाथ मुर्मू ने संथाली संस्कृति को बढ़ावा देने के अपने प्रयासों के भाग के रूप में संथाली वर्णमाला का निर्माण किया, जो निम्न में से किस रूप में भी जाना जाता है? तो पंडित रघुनाथ मुर्मू ने ओल चिकी लिपि का आविष्कार किया था 1941 ईस्वी में। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए, ओल चिकी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वे दोनों भाई कौन थे जिन्होंने वर्ष 1855 में संथाल विद्रोह किया था? आसान क्वेश्चन है, सही आंसर होगा सिद्धू और कान्हू। इसके अलावा इनके और दो भाई थे, चांद और भैरव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मई 2011 में 18 साल की आयु में दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली झारखंड की सबसे अधिक आयु की भारतीय महिला कौन थी? मैंने इसी वीडियो में इनके बारे में बताया है। यह है प्रेमलता अग्रवाल, जिनको कि 2013 में तेंजिंग नार्वे, 2013 में पद्मश्री और 2017 में तेंजिंग नोर्गे अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महेंद्र सिंह धोनी को किस वर्ष राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त हुआ है? jssc एग्जाम ले और धोनी के बारे में एक प्रश्न ना हो, ऐसा हो नहीं सकता, इसलिए धोनी के बारे में मैंने अलग से वीडियो भी बनाया है, आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें। तो महेंद्र सिंह धोनी को किस वर्ष राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो ये हुआ था 2007 में। उसके बाद 2009 में पद्मश्री और 2018 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। तो ये 2018 वाला इस बार जरूर प्रश्न पूछेगा कि धोनी को कब पद्म भूषण से नवाजा गया है, तो सही आंसर होगा 2018 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड राज्य औद्योगिक नीति 2001 के अनुसार निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क को कहाँ स्थापित करने का प्रस्ताव है? ये पार्क को कहाँ स्थापित करने का प्रस्ताव है? तो धनबाद में। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जमशेदपुर झारखंड की वह महिला कौन है जिन्होंने 2004 में नॉर्वे में मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता था? तो ये झारखंड की महिला मुक्केबाज है अरुणा मिश्रा। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रियंका चोपड़ा का जन्म भारत के जमशेदपुर में हुआ था। उन्होंने किस वर्ष मिस इंडिया और मिस वर्ल्ड सौंदर्य स्पर्धा अवार्ड जीता? तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी 2000 ईस्वी में। और एक पॉइंट है कि प्रियंका चोपड़ा का संबंध जमशेदपुर से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेलेद मुंडारी, सेलेद जो कि मुंडारी, नागपुरी और हिंदी में कविता है, और हिसिर जो कि आधुनिक मुंडारी गाने हैं, किसके द्वारा प्रकाशित संलेखन है? तो ये किसके द्वारा प्रकाशित किया गया है? रामदयाल मुंडा। इनसे भी बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं। इनको कब पद्मश्री मिला था, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है jssc में। तो इनको 2010 में कला के क्षेत्र में, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रामदयाल मुंडा को 2010 ईस्वी में कला के क्षेत्र में पद्मश्री मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सन 2000 में झारखंड के गठन के बाद निम्नलिखित में से किसने राज्यपाल के रूप में अपनी सेवाएं दी? तो जब झारखंड का गठन हुआ था तब झारखंड के प्रथम राज्यपाल थे प्रभात कुमार। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के मुख्यमंत्री रघुवर दास ने राज्य की कितनी महिला उद्यम उद्यमियों को निःशुल्क मोबाइल प्रदान करने के लिए निःशुल्क मोबाइल फ़ोन योजना की शुरुआत की है? ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी एक लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का एक नया राज्य बनाने हेतु बिहार में 18 जिलों को निकालने के लिए बिहार पुनर्गठन विधेयक पारित किया गया। उस समय के राष्ट्रपति के आर नारायण ने इस विधेयक को मंजूरी कब दी थी? तो वह कब था? अगस्त 2000 ईस्वी को। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने 50 क्वेश्चन कवर कर लिए जो झारखंड से पूछे गए थे। कुछ क्वेश्चन आसान थे, कुछ क्वेश्चन कठिन थे। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। Thanks for watching.